तो वही एक तरफ जहां प्राण प्रतिष्ठा को लेकर तैयारियां की जा रही है और साथ ही साथ अनुष्ठान भी लगातार जारी है। और इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए बीजेपी के नेता महंत बालकनाथ जी, बहुत स्वागत है आपका News State पर। देखिए, वर्षों का जो कहीं ना कहीं इंतजार है वो सपना अब साकार हो रहा है, किस तरीके की आप अभी अनुभूति कर रहे हैं?
बहुत ही अत्यंत मन उत्साह के साथ साथ में बहुत ही भक्ति भाव से, भावुकता के साथ में मन उत्सुक है उस पल के इंतज़ार के अंदर, क्योंकि ये पल बहुत लंबे संघर्ष से हम सबको देखने का, हम सबको उस पल को अनुभूति, साक्षात स्वरूप के दर्शन करने का हमें अवसर मिल रहा है। और ये तो मैं इस तरह से भी मानता हूँ कि इस जीवन के अंदर, इस कालखंड के अंदर जितने भी प्राणी मात्र हैं उन सब का सौभाग्य है कि वो सब आज उस पल की अनुभूति कर सकते हैं कि भगवान श्री राम लला उनके आंखों के सामने अपने आसन पर विराजमान होंगे। क्योंकि हम सब ने रामलीलाओं के माध्यम से और अनेकों कहानियों के माध्यम से भगवान श्री राम की कथाओं को सुना है। और जब भगवान श्री राम लंका विजय कर कर अयोध्या लौटे थे तो उस प-, उस समय पर अयोध्या किस प्रकार से अयोध्या नगरी को सजाया गया था, पूरे देश में उत्सव का माहौल था। और तभी से हम परंपरागत रूप से हमारे देश का सबसे बड़ा त्यौहार दीपावली के पर्व के रूप में हम मनाते हैं। उस समय पर हमारे पूर्वजों ने क्या अनुभूति की होगी जब भगवान श्री राम लला लौटे थे, कितना उत्सव और कितना स्वागत अभिनंदन भगवान श्री राम का उस समय पर किया था। और आज हम सब ये सौभाग्यशाली कि आज हम सब भी वही, वही उत्सव का स-, समय, उसी समय की अनुभूति आज हम सब अपने सामने होते हुए देखेंगे। और हम तो परम सौभाग्यशाली कि इस समय पर, इस कालखंड के अंदर हमें भगवान ने मनुष्य रूप में जन्म दिया और आज हम इन सब के एक तरह से साक्षी बनेंगे भगवान श्री राम के विराजमान होने के, और उसी पल की अनुभूति करेंगे और उसी पल की स्वरूप भ-, अयोध्या नगरी और पूरा देश सज, सज कर तैयार होगा भगवान श्री राम के स्वागत अभिनंदन के लिए पूरे भक्ति भाव से। और पूरी, मैं मानता हूँ बहुत ही लोगों के अंदर भावुकता है उस पल के इंतज़ार के लिए, भाव से, मन से, अंतरात्मा से भावुकता के साथ में जुड़े हैं। बहुत ही अद्भुत है उस पल के इंतज़ार में एक एक पल, अ, हम इंतज़ार कर रहे हैं कि 22 तारीख की वो पल, वो घड़ी आएगी और न केवल देश, पूरे संसार के अंदर उत्सव रहेगा। और पूरे संसार के अंदर एक, मैं उदाहरण के तौर पर कहना चाहता हूँ कि कहीं भी अगर आप एक अगरबत्ती लगा देते हैं तो कुछ ही पल के अंदर उस पूरे वातावरण में खुशबू फैल जाती है। आप देखिए इसी प्रकार का परिणाम आने वाली 22 तारीख के बाद में होने वाला है, क्योंकि भगवान श्री रामलला के विराजमान होने के पश्चात में पूरे संसार में एक सकारात्मक आपस में प्रेम भाव का संदेश पूरे संसार में जाएगा। और संसार के अंदर जिस प्रकार से एक दूसरे के विरोधाभासी या एक तरह से वर्चस्व की जो लड़ाई है, एक दूस-, दूसरे के अधिकारों को हनन करने की जो लड़ाई है, कहीं ना कहीं इनके विचारों में परिवर्तन आके सब लोग अपने कर्म पर, अपने, अ, धर्म पर चलते हुए संसार के कल्याण के लिए कार्य करेंगे।
बिल्कुल balaknath जी, और ऐसे में एक सवाल वाजिब बनता है कि राम मंदिर आंदोलन जो रहा वो हम सभी के जहन में है और उस दौरान नाथ संप्रदाय की जो योगदान था वो कहीं ना कहीं अतुलनीय है, उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, ये भी हमारा परम सौभाग्य ही है कि महंत दिग्विजयनाथ जी से लेकर हमारे पूज्य महंत श्री अवैधनाथ जी महाराज ने बाबरी मस्जिद मुक्ति मोर्चा का संघर्ष समिति का नेतृत्व किया और उसी परंपरा के संत योगी आदित्यनाथ जी के रहते हुए और माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में राम मंदिर का भूमि पूजन हुआ और आज इन दोनों ही महान विभूतियों के रहते हुए राम मंदिर का मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा भी हो रही है।
हम्म।
तो ये मैं मानता हूँ कोई दिव्य चमत्कार ही है कि उस पीठ ने, नाथ संप्रदाय ने राम मंदिर के संघर्ष को हमेशा आगे बढ़कर उसका सहयोग करते हुए राम मंदिर बनाने के लिए जन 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 जनजागरण किया है। सभी लोगों ने किया है, कार सेवकों ने, पूरे देश ने किया है, लेकिन सभी संतों ने साथ मिलकर उस मुहिम को आगे बढ़ाया और आज उसका फल हमें देखने का सौभाग्य मिल रहा है। ये बहुत ही अद्भुत हमारे नाथ संप्रदाय के लिए भी बहुत गौरवान्वित करने वाला है और ये सब संपन्न हुआ है भारत देश की करोड़ों करोड़ों जनता की भावनाओं से, क्योंकि जनता की भावना राम मंदिर के प्रति थी और जनता की भावनाओं हमने तो केवल उसका संकल्प जनता के बीच में रखा और जनता ने उसका समर्थन दिया और माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसको आगे बढ़ाते हुए योगी जी ने उसको सार्थक वहाँ पर एक कर्म के नाते उस जगह को उनके विचारों को रूपरेखा देते हुए आगे बढ़ाते हुए आज ये सब देखने का और ये सब भगवान श्री राम के दर्शन करने का हम सबको सौभाग्य मिला है।
हम्म। balaknath जी, देखिए जो ऐतिहासिक क्षण 22 जनवरी को आने वाला है, जिसका करोड़ों राम भक्तों को इंतजार था, उसमें आप अपना कंट्रीब्यूशन किस तरीके से देंगे, आप किस तरीके से तैयारी कर रहे हैं?
देखिए, हम जिस स्थान पर रहते हैं उस स्थान को पूरा सजाया जा रहा है, पूरा उत्सव का और भजन संध्या का, भजन कार्यक्रमों का, अनुष्ठानों का आयोजन किया जा रहा है। और जिस क्षेत्र से हम राजनीतिक क्षेत्र में जहाँ सेवा करते हैं वहाँ भी सभी मंदिरों के अंदर स्वच्छता का अभियान हो माननीय प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर, और उसके साथ साथ ही सभी मंदिरों पर उत्सव का माहौल है, मंदिरों को सजाया जा रहा है, लोग भी अपने घरों को सजाने का तैयारी में लगे हैं।
हम्म।
और एक मैं मानता हूँ कि आपको देश में एक और दीपावली देखने को मिलेगी आने वाली 22 तारीख के दिन।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका अपना कीमती समय से हमारे लिए समय निकालने के लिए balaknath जी, और बहुत शुक्रिया News State के साथ जुड़ने के लिए।